ओम शांति। 14 जनवरी 2023 मीठे प्यारे बाबा के आज के मधुर महावाक्य। Aaj ki Murli के कुछ विशेष पॉइंट्स। आज बाबा हमें ड्रामा के राज को समझाते हुए कहते कि कैसे इसका हर सीन पाँच हजार वर्ष बाद हूबहू रिपीट होता है। बाबा कहते कि वो हमें पूरे कल्प के अंत में यानी कलयुग के अंत में आकर सच्चा सच्चा ज्ञान देते हैं, जिससे हमारी बुद्धि का ताला खुलता है और हम पारस बुद्धि बनते हैं। हम पारस बुद्धि बच्चे फिर बाबा के सहयोगी बन पारसपुरी की स्थापना करते हैं। बाबा हमें माया के चंगुल से छुड़ाकर हम सब बच्चों की सदगति करते हैं। बाबा समझाते कि अब हम बच्चों को योग बल से विश्व की राजाई लेनी है। गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए कमल फूल समान रहना है, कभी पतित नहीं बनना है। हम ब्रह्मा बाप और शिव बाबा दोनों के सिकिलदे नूरे रत्न बच्चे हैं, इसलिए हमें स्वयं की चेकिंग करते रहना है और देखना है कि हम कितने लायक बने हैं। हम बच्चे बेहद के रूहानी सोशल वर्कर्स हैं जो सुप्रीम रूह की मत पर चलते हैं। बाबा कहते कि जो बच्चे सुख के सागर बाप की स्मृति में रहते हैं उन्हें दुनिया की दुख अशांति प्रभावित नहीं कर सकती। तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुरली। ओम शांति। बाबा कहते, मीठे बच्चे, अभी तुम्हारी काया बिल्कुल पुरानी हो गई है। बाप आए हैं तुम्हारी काया कल्प वृक्ष समान बनाने। तुम आधा कल्प के लिए अमर बनते हो। प्रश्न, इस वंडरफुल नाटक में कौन सी बात बहुत ही समझने की है? उत्तर, इस नाटक में जो भी एक्टर्स पाठधारी हैं उनका चित्र केवल एक बार ही देख सकते, फिर वही चित्र पाँच हजार वर्ष के बाद देखेंगे। चौरासी जन्मों के चौरासी चित्र बनेंगे और सभी भिन्न भिन्न होंगे।
कर्म भी किसके साथ मिल नहीं सकते। जिसने जो कर्म किए वह फिर पांच हजार वर्ष बाद वही कर्म करेंगे। यह बहुत ही समझने की बातें हैं। तुम बच्चों की बुद्धि का ताला अभी खुला है। तुम यह राज सबको समझा सकते हो। गीत भोलेनाथ से निराला कोई और नहीं। ओम शांति। भोलानाथ सदैव शिव बाबा को कहा जाता है, शंकर को नहीं कहा जाता। वह तो विनाश करता है और शिव बाबा स्थापना करते हैं। यह तो जरूर है, स्थापना स्वर्ग की और विनाश नरक का करेंगे। तो ज्ञान सागर भोलानाथ शिव को ही कहेंगे। अब तुम बच्चे तो अनुभवी हो, जरूर कल्प पहले भी शिव बाबा आया होगा और अब आया है जरूर। उनको आना जरूर है क्योंकि नई मनुष्य सृष्टि को रचना है। इस ड्रामा के आदि मध्य अंत का राज बताना है, इसलिए जरूर यहाँ आना है। सूक्ष्म वतन में तो नहीं बताएंगे। सूक्ष्म वतन की भाषा अलग है, मूल वतन में तो भाषा है नहीं। यहाँ है टॉकी। शिव बाबा ही बिगड़ी को बनाने वाला है। जब सृष्टि तमो प्रधान हो जाती है तो सबको सदगति देने वाला भगवान कहते हैं कि मुझे आना पड़ता है। यादगार भी यहाँ है। इस नाटक में जो जो मनुष्य के चित्र हैं वह एक ही बार देख सकते हैं। ऐसे नहीं कि लक्ष्मी नारायण के चित्र यानी चेहरे सतयुग के सिवाय कभी भी कहाँ देख सकते हैं। वह पुनर्जन्म लेंगे तो नाम रूप भिन्न हो जाएगा। वही लक्ष्मी नारायण का रूप एक बार देखा फिर पांच हजार वर्ष के बाद ही देखेंगे। जैसे गांधी का हूबहू चित्र फिर पांच हजार वर्ष के बाद देखेंगे। अथा मनुष्य हैं, जो भी मनुष्यों के चित्र अब देखे हैं वह फिर पांच हजार वर्ष के बाद देखेंगे। चौरासी जन्मों के लिए चौरासी चित्र बनेंगे और सभी भिन्न भिन्न होंगे। कर्म भी किसके साथ नहीं मिल सकते।
जिसने जो कर्म किया वही कर्म पांच हजार वर्ष के बाद फिर करेंगे। यह बहुत समझने की बातें हैं। बाबा का भी चित्र है। हम समझते हैं जरूर पहले पहले सृष्टि रचने वह आया होगा। तुम्हारी बुद्धि का ताला अब खुला है, तब तुम समझते हो। अब फिर औरों का भी ऐसे ताला खोलना है। निराकार बाप जरूर परम धाम में रहते होंगे, जैसे तुम भी सब मेरे साथ रहते हो। पहले जब मैं आता हूँ तो मेरे साथ ब्रह्मा, विष्णु, शंकर होते हैं। मनुष्य सृष्टि तो पहले से ही है, फिर वह कैसे पलटा खाती है, रिपीट कैसे होती है? पहले पहले जरूर सूक्ष्म वतन रचना पड़े, फिर स्थूल वतन में आना पड़े, क्योंकि मनुष्य जो देवता थे वह अब शूद्र बने हैं। उन्हों को फिर ब्राह्मण से देवता बनाना पड़े। तो जो कल्प पहले मैंने ज्ञान दिया था फिर वही रिपीट करूंगा। इस समय बैठ राजयोग सिखाता हूँ, फिर आधा कल्प के बाद भक्ति आरंभ होती है। बाप खुद बैठ समझाते हैं कि पुरानी सृष्टि फिर नई कैसे बनती है, अंत से फिर आदि कैसे होती है। मनुष्य समझते हैं परमात्मा आया था, परंतु कब, कैसे आया, आदि मध्य अंत का राज कैसे खोला, यह नहीं जानते। बाप कहते हैं फिर मैं सम्मुख आया हूँ सभी को सद्गति देने। माया रावण ने सभी की किस्मत बिगाड़ दी है, तो बिगड़ी को बनाने वाला जरूर कोई चाहिए। बाप कहते हैं पांच हजार वर्ष पहले भी ब्रह्मा तन में आया था। मनुष्य सृष्टि जरूर यहाँ ही रची है। यहाँ आकर सृष्टि को पलटाए काया कल्प वृक्ष समान बनाते हैं। अब तुम्हारी काया बिल्कुल पुरानी हो गई है, इसको फिर ऐसा बनाते हैं जो आधा कल्प के लिए तुम अमर बन जाते हो। भल शरीर बदलते हो, परंतु खुशी से, जैसे पुराना चोला छोड़ नया लेते हैं। वहां ऐसे नहीं कहेंगे कि फलाना मर गया, उनको मरना नहीं कहा जाता है।
जैसे तुम्हारा यह जीते जी मरना है तो तुम मरे थोड़े ही हो, तुम तो शिव बाबा के बने हो। बाबा कहते हैं, तुम मेरे नूरे रत्न सिकीलधे बच्चे हो। शिव बाबा भी कहते तो ब्रह्मा बाबा भी कहते हैं, वह निराकारी बाप, यह साकारी बाप। अभी तुम कहते हो, बाबा आप भी वही हो ना, हम भी वही हैं जो फिर आकर मिले हैं। बाप कहते हैं, मैं आकर स्वर्ग स्थापन करता हूँ, राजाई तो जरूर चाहिए, इसलिए राजयोग सिखाता हूँ। पीछे तो तुमको राजाई मिल जाएगी, फिर इस ज्ञान की वहां दरकार नहीं रहती। फिर ये शास्त्र आदि सब भक्ति में काम आते हैं, पढ़ते रहते हैं। जैसे कोई बड़े आदमी हिस्ट्री ज्योग्राफी लिख जाते हैं, वह पीछे पढ़ते रहते हैं। अथाह किताब है, मनुष्य पढ़ते ही रहते हैं। स्वर्ग में तो कुछ भी नहीं होगा, वहां तो भाषा ही एक होगी। तो बाबा कहते हैं, अब मैं आया हूँ सृष्टि को नया बनाने। पहले नई थी, अब पुरानी हो गई है। मेरे सब पुत्रों को यानी बच्चों को माया ने जलाए राख कर दिया था। वह दिखाते हैं सागर के बच्चे, ज्ञान सागर तो बरोबर है, उनके तुम बच्चे हो। भल बच्चे तो वास्तव में सभी हैं, परंतु तुम बच्चे अब प्रैक्टिकल में गाए जाते हो। तुम्हारे कारण ही बाप आते हैं, कहते हैं मैं आया हूँ फिर से तुम बच्चों को सुरजीत करने, जो बिल्कुल काले पत्थर बुद्धि हो गए हैं, उनको फिर से आकर पारस बुद्धि बनाता हूँ। तुम जानते हो इस ज्ञान से हम पारस बुद्धि कैसे बनते हैं। जब तुम पारस बुद्धि बन जाएंगे तब यह दुनिया भी पत्थर बुद्धि से बदल पारसपुरी बन जाएगी, जिसके लिए बाबा पुरुषार्थ कराते रहते हैं। तो बाबा को जरूर मनुष्य सृष्टि रचने के लिए यहाँ ही आना पड़ेगा ना। जिसके तन में आते हैं उन द्वारा मुख वंशावली बनाते हैं। तो यह हो गई माता। कितनी गुह्य बात है। है तो यह मेल, इनमें बाबा आते हैं, तो यह माता कैसे हुई? इसमें मूंझेंगे जरूर। तुम सिद्ध कर बताते हो कि यह मात पिता ब्रह्मा सरस्वती दोनों कल्प वृक्ष के नीचे बैठे हैं, राजयोग सीख रहे हैं, तो जरूर उन्हों का गुरु चाहिए। ब्रह्मा सरस्वती और बच्चे सभी को राज ऋषि कहते हैं। राजाई के लिए योग लगाते हैं।
बाप आकर राजयोग और ज्ञान सिखाते हैं, जो और कोई भी सिखा न सके, न कोई का राजयोग है। वह तो सिर्फ कहेंगे योग सीखो। हठयोग तो अनेक प्रकार के होते हैं, राजयोग कोई भी सिखला न सके। भगवान ने आकर राजयोग सिखाया था। कहते हैं हमको कल्प कल्प फिर आना पड़ता है, जबकि मनुष्य सृष्टि नई रचनी है। प्रलय तो होती नहीं। अगर प्रलय हो जाए तो फिर हम आवें किसमें? निराकार क्या आकर करेंगे? बाप समझाते हैं, सृष्टि तो पहले से ही है, भक्त भी हैं, भगवान को बुलाते भी हैं। इससे सिद्ध है कि भक्त हैं। भगवान को आना ही तब है जब भक्त बहुत दुखी हैं। कलयुग का अंत है, रावण राज्य खत्म होना है, तब ही मुझे आना पड़ता है। बरोबर इस समय सभी दुखी हैं। महाभारी लड़ाई सामने खड़ी है। यह पाठशाला है, यहाँ एम ऑब्जेक्ट है। तुम जानते हो सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, फिर सिंगल ताज वालों का राज्य हुआ, फिर और और धर्म वृद्धि को पाए हैं, फिर राजाई आदि बढ़ाने के लिए युद्ध आदि हुए। तुम जानते हो जो पास्ट हो गया वह फिर रिपीट होगा, फिर लक्ष्मी नारायण का राज्य आरंभ होगा। बाबा वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी का राज पूरा समझाते हैं, डिटेल में जाने की दरकार नहीं। जानते हैं कि हम सूर्यवंशी हैं तो जरूर पुनर्जन्म भी सूर्यवंशी में ही लेते होंगे। नाम रूप तो बदलते होंगे, माँ बाप भी दूसरे मिलेंगे। ये सारा ड्रामा बुद्धि में रखना है। बाप कैसे आता है वह भी समझ लिया। मनुष्यों की बुद्धि में वही गीता का ज्ञान है। आगे हमारी बुद्धि में भी वही पुराना गीता का ज्ञान था। अभी बाप गुह्य बातें सुनाते हैं जो सुनते सुनते सारे राज समझ गए हैं। मनुष्य भी कहते हैं आगे आपका ज्ञान और था, अब बहुत अच्छा है। अब समझ गए हैं कि कैसे गृहस्थ व्यवहार में रह कमल फूल समान बनना है। यह सबका अंतिम जन्म है, मरना भी सबको है। खुद बेहद का बाप कहते हैं तुम पवित्र बनने की प्रतिज्ञा करो तो 21 जन्म के लिए स्वर्ग के मालिक बनेंगे। यहाँ तो कोई पदमपति हैं तो भी दुखी हैं। काया कल्पत्रु होती नहीं, तुम्हारी काया कल्पत्रु होती है। तुम 21 जन्म मरते नहीं।
बाप कहते हैं, यहाँ आएंगे भी वही जो सूर्यवंशी, चंद्रवंशी काम चिता पर बैठ सांवरे हो गए हैं। इसलिए राधे कृष्ण श्री नारायण सबको सांवरा दिखाते हैं। अभी तो सभी सांवरे हैं, काम चिता पर बैठने से सांवरे हो गए हैं। अब तुमको काम चिता से उतरकर ज्ञान चिता पर बैठना है। विष का हथियाला कैंसिल कर ज्ञान अमृत का हथियाला बांधना है। समझाना ऐसे है जो वह कहे कि तुम तो शुभ कार्य कर रहे हो। जब तक कुमार कुमारी है तो उनको मूत पलीती नहीं कहेंगे। बाप कहते हैं तुमको गंदा कभी नहीं बनना है। आगे चलकर ढेर आएंगे, कहेंगे यह बहुत अच्छा है, ज्ञान चिता पर बैठने से तो हम स्वर्ग के मालिक बनेंगे। अक्सर ब्राह्मण ही सगाई कराते हैं, राजाओं के पास भी ब्राह्मण रहते हैं, उन्हों को राजगुरु कहते हैं। आजकल तो सन्यासी भी हथियाला बांधते हैं। तुम जब यह ज्ञान की बातें सुनाते हो तो लोग बहुत खुश होते हैं, झट राखी भी बंधवा लेते हैं, फिर घर में झगड़ा भी होता है। कुछ सहन तो जरूर करना पड़े। तुम हो गुप्त शिव शक्ति सेना, तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं। देवियों को बहुत हथियार दिखाते हैं। यह सब हैं ज्ञान की बातें। यहाँ है ही योग बल की बातें। तुम योग बल से विश्व की बादशाही लेते हो, बाहुबल से हद की राजाई मिलती है। बेहद की राजाई तो बेहद का मालिक ही देंगे। लड़ाई की कोई बात नहीं। बाप कहते हैं मैं कैसे लड़ाऊंगा, मैं तो लड़ाई झगड़ा मिटाने के लिए आया हूँ। फिर इनका नाम निशान भी नहीं रहता। तब तो परमात्मा को सब याद करते हैं, कहते हैं मेरी लाज रखो। फिर भी एक में निश्चय नहीं तो और और को पकड़ते रहते हैं। कहते हैं हमारे में भी ईश्वर है, फिर अपने में भी विश्वास नहीं रखते, गुरु करते हैं। जब तुम्हारे में भगवान है तो गुरु क्यों करते हो? यहाँ तो बात ही न्यारी है। बाप कहते हैं कल्प पहले भी मैं ऐसे ही आया था जैसे अब आया हूँ। अब तुम जानते हो कि रचता बाप कैसे बैठ रचना करते हैं। यह भी ड्रामा है। जब तक इस चक्र को नहीं जाना तब तक कैसे जाने कि आगे क्या होना है।
कहते हैं यह कर्म क्षेत्र है, हम निराकारी दुनिया से पाठ बजाने आए हैं, तो तुमको सारे ड्रामा के क्रिएटर डायरेक्टर का मालूम होना चाहिए। हम सब एक्टर्स तो जान गए हैं कि ये ड्रामा कैसे बना हुआ है, यह सृष्टि कैसे वृद्धि को पाती है। जबकि अब कलयुग का अंत है तो जरूर सतयुग स्थापन होना चाहिए। इस चक्र की समझानी बिल्कुल ठीक है, जो ब्राह्मण कुल के होंगे वह समझ जाएंगे। फिर भी यह प्रजापिता है तो अपना कुल बढ़ता ही जाएगा, बढ़ना तो है ही। कल्प पहले मुआफिक सब पुरुषार्थ करते ही रहते हैं। हम साक्षी होकर देखते हैं। हर एक को अपना मुखड़ा आईने में देखते रहना है, कहाँ तक हम लायक बने हैं सतयुग में राजधानी लेने के। यह कल्प कल्प की बाजी है, जो जितनी सर्विस करेंगे। तुम हो बेहद के रूहानी सोशल वर्कर्स, तुम सुप्रीम रूह की मत पर चलते हो। ऐसे अच्छी अच्छी पॉइंट्स धारण करनी है। बाप आकर काल के पंजे से छुड़ाते हैं, वहां मृत्यु का नाम नहीं। यह है मृत्यु लोक, वह है अमर लोक। यहाँ आदि मध्य अंत दुख है, वहां दुख का नाम निशान नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल व जान सिक व प्रेम से नमस्ते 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 जी। गुड मॉर्निंग बाबा, शुक्रिया बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, हम निराकारी और साकारी दोनों बाप के सिकिलदे नूरे रत्न हैं। हम शिव बाबा के जीते जी वारिस बने हैं, इसी नशे में रहना है। दूसरा पॉइंट, योग बल से विश्व की राजाई लेनी है। पवित्रता की राखी बांधी है तो सहन भी करना है, पतित कभी नहीं बनना है। वरदान, सुख के सागर बाप की स्मृति द्वारा दुख की दुनिया में रहते भी सुख स्वरूप भव।
सदा सुख के सागर बाप की स्मृति में रहो तो सुख स्वरूप बन जाएंगे। चाहे दुनिया में कितना भी दुख अशांति का प्रभाव हो, लेकिन आप न्यारे और प्यारे हो, सुख के सागर के साथ हो, इसलिए सदा सुखी, सदा सुखों के झूले में झूलने वाले हो। मास्टर सुख के सागर बच्चों को दुख का संकल्प भी नहीं आ सकता, क्योंकि दुख की दुनिया से किनारा कर संगम पर पहुंच गए। सब रस्सियां टूट गई तो सुख के सागर में लहराते रहो। स्लोगन, मन और बुद्धि को एक ही पावरफुल स्थिति में स्थित करना ही एकांतवासी बनना है। अच्छा, ओम शांति।